तो और भाई लोग क्या हाल चल आई हूप कि आप सब एकदम बढ़ी होंगे यार फर्स की लास तो फाइनली मैं आप सब के लिए लेकर आ हूँ आपको डिवाइस के उपर कुछ ऐसे हाइपर ओस का टॉप फ्री प्रीमियम थीम जो अपने शाओमी एंड पोको डिवाइस पर अपलाई करती है आपका यूए टोटल यहां पे चेंज हो जाएगा तो चलिए फर्स थीम को देख लेते हैं तो यहां पे होम स्क्रीन में आते हो तो कुछ इस तरीके का वाल पेपर है एंड यहां पे आइकन स्पेक आपको मिवाइन नाइन की तरह देखने के लिए मिल जाता है और गाइस मैंने काफी दिनों से इस चैनल पर वीडियो नहीं अपलोड किया वीडियो भी अपलोड किय कुछ ऐसा आप लोग को देखने के लिए मिलेगा एंड कंट्रोल सेंटर की में बात करूँ गाइस तो यहां पे कंट्रोल सेंटर एंड लॉक स्क्रीन में जादा चेंजस नहीं है बाट यहां पे मैं थीम की नेम की बात करूँ गाइस तो दोस्तो ये है हमारे लिस्ट के सेकेंड थीम यहाँ पे होम स्क्रीन और आइकन स्पेक आप लोगो कुछ ऐसा इस थीम में देखने के लिए मिलता है वाल पेपर हमें काफी पसंद आया तो देखो लोग की स्क्रीन में जादा कुछ चेंज नहीं है यहाँ पे वोल्यम स्टेल की कलर को भी उख चेंज करते है यह धिम इस थीम की मैं नेम की बात करूँ तो गाईश यह है हमारे लिस्ट के ध़aqu dife थीम के होम πरेट देखते हो जो भी Theme Store में Theme, Premium Theme है, वो सारे पैड है, और मुझे Theme Design नहीं करने आता है, लेकिन अगर आप लोग इस Theme की Home Screen and Lock Screen पे आते हो, तो आप लोग को काफी अच्छी सी Home Screen and Lock Screen ये Theme प्रोवाइड कर देगा, साथ ही में इसकी Control Center भी काफी अच्छी लगती है मुझे, आप लोग देख सक और दोस्तों हमारा एक सवाल है आप लोगों से, कि MIUI 14 या फिर MIUI 13 12 वगयरा वगयरा आयत है, और HyperOS आप लोग को सबसे अच्छा कौन सा लगता है, HyperOS या MIUI के Old वाली वर्जन 13, 14 या फिर 12, या फिर 9, या फिर 10, कौन सा अच्छा लगता है, 11 बे था, और यहाँ पे लोग की स्क्रीन में कुछ इस तरीके से इस तीम की डिजाइनिंग किया किया है, जो मतलब अगर आप लोगों को म्यूजिक वगयरा विकली प्ले करना है, तो म्यूजिक के लोगों के उपर डबल टैप करके आप यहां से म्यूजिक वगयरा प्ले कर सकते हो, और वीडियो को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा, मिलते हैं नई वीडियो के साथ अब तक के लिए बाई